हेलो फ्रेंड्स, Prisha Ki Pathshala में मैं जूली आप सबका स्वागत करती हूँ। आज हम बच्चों कक्षा पहली का पाठ पाँच पढ़ने वाले हैं, जिसका शीर्षक है पकौड़ी। तो चलिए इस कविता को पढ़ते हैं और इसका अर्थ समझते हैं। पकौड़ी। दौड़ी दौड़ी आई पकौड़ी, छुन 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 तेल में नाची, प्लेट में आ शर्माई पकौड़ी, दौड़ी दौड़ी आई पकौड़ी, हाथ से उछली मुंह में पहुंची, पेट में जा घबराई पकौड़ी, दौड़ी दौड़ी आई पकौड़ी, मेरे मन को भाई पकौड़ी। बच्चों, ये जो प्रस्तुत कविता है पकौड़ी, इसके कवि का नाम है सर्वेश्वरदयाल सक्सेना। और बच्चों, इस कविता में कवि ने गरम-गरम पकौड़ी के तलने से लेकर उसे मुंह में जाने तक का वर्णन बड़े ही रोचक शब्दों में किया है। तो चलिए इसका अर्थ समझते हैं। दौड़ी दौड़ी आई पकौड़ी, छुन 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 तेल में नाची। बच्चों, कवि कहते हैं कि पकौड़ी दौड़ी दौड़ी सी आती है तथा छुन छुन तेल में नाचने लगती है। मतलब बच्चों, जब हम पकौड़ी को तेल में डालते हैं तो वो एक आवाज़ के साथ तेल में इधर-उधर घूमती है, तो उसे ही कवि ने कहा है छुन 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 तेल में नाची, प्लेट में आ शर्माई पकौड़ी। अब इन पंक्तियों में कवि कहते हैं जब पकौड़ी खाने के लिए प्लेट में आती है तो वो शर्मा जाती है, मतलब बच्चों उसे लज्जा आती है। दौड़ी दौड़ी आई पकौड़ी, और पकौड़ी जो है वो दौड़ी दौड़ी सी आती है। हाथ से उछली मुंह में पहुंची, पेट में जा घबराई पकौड़ी। इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि पकौड़ी हाथ से उछल के सीधे मुंह में पहुंचती है तथा वहां से पेट में पहुंचती है और बच्चों पेट में जाकर घबरा जाती है। दौड़ी दौड़ी आई पकौड़ी, पकौड़ी जो है वो दौड़ी दौड़ी सी आती है। मेरे मन को भाई पकौड़ी। कवि कहते हैं कि पकौड़ी उनके मन को बहुत भाती है, मतलब बच्चों उन्हें बहुत अच्छी लगी पकौड़ी। तो बच्चों, ये थी कविता पकौड़ी। अगर आपको अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो आप प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।